आज 29 नवेंबर है और आज के करंट अफेर्स के जितने भी important questions बन सकते हैं वो हम आज इस वीडियो में discuss करेंगे और उसे related facts भी मैं आपको बताऊंगे तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखना और आपको वीडियो कैसी लगी यह आप comment section में बताएं और आज के questions की pdf आप download कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल से चैनल का link description में दिया है link पर click करके आप group join भी कर सकते हैं वहाँ आपको सारी pdf एक जगह मिल जाएंगे तो चले फिर start करता है इसकी स्थापना 1906 में हुई और इसका headquarter जेनेवा में हैं इसमें total 89 member countries हैं second question is किस राज्य में स्वच्छता के मामले में इंदोर की तरज पर सफाई व्यवस्था का मसोधा तयार किया जाएगा so correct answer is A. उत्तर प्रदेश third question is किस देश की स्टेफनी फ्रापार्ट पुरुशों के फीफा वर्ड कप में अंपाइरिंग करने वाली पहली महिला बनी है so correct answer is B. प्रांस fourth question is भारत का पहला night sky अभ्यारण्य कहां स्थापित किया जा रहा है so correct answer is A. जम्मु कश्मीर fifth question is किस दक्षिन भारती अभिनेत्री ने most popular female star का खिताब जीता है so correct answer is C. सामान्था प्रभू sixth question is audit महाने देशक की भूमी का स्रजित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है so correct answer is D. तामिल नाडू seventh question is Operation Terts Shield किस देश द्वारा लॉंच किया गया है so correct answer is A. भारत भारत ने कच्छों के संडक्षन के लिए यह operation लॉंच किया है eighth question is पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए डॉक्टर मंगलम स्वामिनाथन रश्य पुरुसकर 2022 से किसे सम्मानित किया गया है so correct answer is B. विश्नुत्रपाथी ninth question is KVIC के CEO के रूप में किसे नियुक किया गया है so correct answer is A. विनीत कुमार KVIC is Khadian Village Industries Commission tenth question is हिंद महासागर रिम असोसियेशन की मंत्री परिशद की 22 वे बैठक कहा आयोजित की गई है so correct answer is D. बांगलादेश 11th question is किसने इंडिया दा मदर ओडेमोक्रेसी पुस्तक का विमोचन किया है so correct answer is C. धर्मेंद्र प्रधान 12th question is किसे पेरू के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक किया गया है so correct answer is B. बेतशसी शावेज 13th question is किस राजे सरकार ने 22 लाग किसानों को 14,000 करोर रुपे का करजा माप किया है so correct answer is D. राजिस्थान 14th question is उपराश्पती जगदीब धन्खड ने कहां युनेस्को इंडिया अप्रे का हैकेथोन को समभोधित किया है so correct answer is A. ग्रेटा नॉड़ा 15th question is भारत कहां संयुक्त राश्ट के शांती अभियानों के लिए हेलिकॉप्टर भेजेगा so correct answer is D. माली 16th question is किस पुस्तक ने साहित्य के लिए 2022 जेसीबी पुरुसकार जीता है so correct answer is B. दे पैरडाइस अफूड 17th question is किस ने अट्लांटिक महसागर तल का पहला विज्ञानिक मानचित्र बनाया है so correct answer is A. मैरी थारप 18th question is केस्ट्रोल इंडिया ने TVS ओटो मॉबाइल की डिजटल एकाई में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने का ऐलान किया है so correct answer is C. 7.09% 19th question is 2023 S.C.O. शिखर सम्मेलन का थीम क्या है so correct answer is A. पोरे सिक्योर्स S.C.O. 20th question is The word एफेमली हिस्ट्री उस तक के लेखा कौन है so correct answer is B. साइमन सेबग Thanks for watching my video अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करें comment करें चैनल को subscribe करें और bell icon को hit करें Thank you